नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का सिनेरियो किस तरीके से रह सकता है। सो, हमारा फर्स्ट स्टॉक है Reliance Industries. So Reliance Industries मैंने आप लोगों को फ्राइडे को भी सेल करने के लिए कहा था, बट फ्राइडे को एक गैप अप की वजह से वी सी कि हम लोगों को एक अच्छी सी मूव आते हुए देखने को मिली। बट मैंने आप लोगों को थर्सडे को जब वीडियो बनाई थी फ्राइडे के स्टॉक्स के लिए, तब मैंने आप लोगों को कहा था कि I am holding Reliance put options, ठीक है, मैं तीन चार लॉट होल्ड कर रहा हूं। वहां पर मुझे लॉस शो करा था डेफिनेटली फ्राइडे को, बट मैंने उसे होल्ड करे रखा। एंड मंडे को आज के trading सेशन के अंदर हम एक हैवी जो फॉल आया रिलायंस के अंदर, जो मेरे लॉसेस थे वो प्रॉफिट्स में कन्वर्ट हो गए हैं and I am still holding. अभी भी इसके सेल साइड में टारगेट्स नहीं आए हैं। राइट now इसने अपना 1900 का एक साइकोलॉजिकल लेवल को ब्रेक करा है, उसके नीचे क्लोज करा है। सो डेफिनेटली 1880 तक तो ये पर्टिकुलर स्टॉक आ सकता है मिनिमम टू मिनिमम, एंड इसका जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो 1850 होगा, जहां तक इसके आने के चांसेस हैं। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को आप डेफिनेटली रखिएगा बिकॉज एक फॉल एंड एक पुल बैक, पुल बैक के बाद यहां रेजिस्टेंस मिला एंड उसके बाद एक फिर फॉल आई है। और ये रेजिस्टेंस क्यों था? बिकॉज इस स्ट्रॉन्ग कैंडल का जो 50% थी वहां पर उसे रेजिस्टेंस मिला, ठीक है। सो एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस से ही ये नीचे आया है। सो यहां पर एक सेलिंग आ सकती है। सो रिलायंस को जरूर वॉच करिएगा। Next stock is Godrej Consumer, ठीक है। ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक मैंने आप लोगों को मिनिमम एक डेढ़ हफ्ते पहले रिकमेंड करा था कि आप लोग इसमें बाय इनिशिएट कर सकते हैं अबव 760, ठीक है। तब तक मैंने बाय नहीं करा था, बट मैंने आज इसमें अपनी पोजीशन ऐड करी है एंड इसमें मैंने नई पोजीशन ऐड करी है। सो वीकली टाइम फ्रेम के अंदर इस पर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना था जिसका इसने ब्रेकआउट दिया है एंड चांसेस आर हाई कि ये इस लेवल से जो कि अभी इसकी क्लोजिंग है 770 के अराउंड, इसके आगे ये अराउंड 800, 830 तक भी ये जा सकता है ऑन अ वीकली, मतलब टू टू थ्री वीक्स के अंदर, इसी मंथ के अंदर। ओके, सो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आप ट्रेड लेना चाहें तो कम क्वांटिटीज पे भी ट्रेड ले सकते हैं। कल भी एक अच्छी डेफिनेटली मूव दे सकता है बिकॉज डेली टाइम फ्रेम पे इसने आज एक ब्रेकआउट दे दिया है। ओके, और next stock is Century Textile. Century Textile भी बाय करने के लिए है, यहां पर भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। देखिएगा ये एक शार्प अप मूव, एंड उसके बाद एग्जैक्ट इसी लेवल से एक सेलिंग प्रेशर आया, एक रिट्रेसमेंट आया, उसके बाद एग्जैक्ट इसी लेवल पे इसने रेजिस्टेंस लिया, फिर एक रिट्रेसमेंट आया एंड फिर अप मूव आई एंड इसी लेवल पर रिट्रेसमेंट लिया। मतलब इसने एक ट्रिपल टॉप टाइप सिनेरियो बनाया। ट्रिपल टॉप टाइप सिनेरियो बनाने के बाद it gave a breakout. Breakout candle ये है, इसके बाद ये नीचे आया, रीटेस्ट करा एंड रीटेस्ट करने के बाद इसने दोबारा एक शार्प अप मूव दी है एंड ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर जाके इसने क्लोजिंग दे दी है। सो डेफिनेटली यहाँ पर भी एक बाइंग जनरेट हो सकती है अगर ये पर्टिकुलर इस लेवल के ऊपर निकलता है, अ, अराउंड 430 के ऊपर, तो आप लोग डेफिनेटली इसके अंदर भी बाय इनिशिएट कर सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट स्टॉक इज नौकरी, इन्फोएज। इन्फोएज पे अगर आप देखेंगे कि कंटिन्यूसली ये ऑलमोस्ट डबल हो ही चुका है, ठीक है, ये ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। एंड इसके बाद अब हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक शार्प अप मूव आई, उसके बाद एक रिट्रेसमेंट लिया, इस रिट्रेसमेंट को इसने कवर करा एंड एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे है। जिस लेवल से एक रिट्रेसमेंट आया उसी लेवल पे ये दोबारा आ चुका है। सो अगर ये लेवल एक ब्रेक होता है, राइट नाउ ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 5478 पे, अगर फाइव फोर, अ, या 5483 को ब्रेक करके ये ऊपर जाता है सो डेफिनेटली यहाँ पर एक अच्छी बाइंग आ सकती है। एंड ये जो पूरी अपमूव आप देख रहे हैं, शायद हो सके कि इस पूरी अपमूव बड़ी कैंडल भी एक दो दिन के अंदर बना सकता है, तो स्टॉक को जरूर वॉच करिएगा, एक अच्छी अपमूव ये दिखा सकता है आने वाले टाइम पे। और नेक्स्ट स्टॉक इज ग्लेनमार्क। ग्लेनमार्क भी बाय करने की सलाह है, इस पे भी आज मैंने बाय इनिशिएट करा है। अ, आज मैंने बहुत कम क्वांटिटीज ली हैं, बट डेफिनेटली कल अगर ब्रेकआउट मिलता है तो मैं क्वांटिटीज ऐड करूंगा। इसको मैं थोड़ा अच्छे से दिखाता हूं आपको। यस, देखिएगा, एक प्रीवियसली शार्प अपमूव के बाद ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। इस रेंज के अंदर काम करने के बाद अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे, ये जो रेड कलर की लाइन है ये इसके लिए रेजिस्टेंस का एक्ट कर रही है, ठीक है। जब भी इस रेड कलर की लाइन को ये टेस्ट करता है, हम लोग देखते हैं एक फॉल आता है and eventually it gave a breakout. जब इसने ब्रेकआउट दिया तो अपर रेजिस्टेंस जो चैनल जो ट्रेड कर रहा था चैनल के अंदर, वहीं पर एक सेलिंग प्रेशर आया, एग्जैक्ट इसी लेवल पे सपोर्ट लिया and it gave a breakout. दोबारा इस लाइन के ऊपर इसने जाके क्लोजिंग दी है, क्लोजिंग देने के बाद रीटेस्ट करा है, रीटेस्ट करने के बाद एग्जैक्ट उसी पोजीशन में है जहां पर अभी नौकरी था, ठीक है। सो अगर ये इस लेवल का ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली यहाँ से 10 टू 15 पॉइंट्स की एक अच्छी मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है। और अगर ये वीकली क्लोजिंग दे देता है इस रेंज के ऊपर तो एक शार्प और एक अच्छी मूवमेंट और स्टार्ट हो सकती है। सो ग्लेनमार्क को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करेगा और डेफिनेटली एक दो हफ्ते के अंदर अगर ये ब्रेकआउट देता है तो इस पर एक नई रैली स्टार्ट हो सकती है, तो स्टॉक को जरूर वॉच करेगा।
ओके, सो यहाँ पर हम लोगों ने बात कर ली स्टॉक्स की। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की। So I have told you in my yesterday video as well कि I am holding 14,500 call option. I am holding multiple lots of 14,500 call option. कुछ एग्जिट कर दिए थे, ये भी आपको बताए थे जब इस जिस दिन एग्जिट करा था। एंड, uh, आप लोगों के चैट बॉक्स पे भी आए थे कि सर आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है तो आ ही जाएगा। तो definitely let me show you, आज का जो निफ्टी का हाई था that is 14,498 rupees. Yes, 14,498 rupees का आज निफ्टी का हाई था। एंड I have told you कि निफ्टी का ये लेवल आना ही आना है। जब 14,490 था या 485 था तो मैंने अपने सारी पोजीशंस को एग्जिट कर दिया। I am right now not holding any index options, ठीक है। सो अब मैं कुछ होल्ड नहीं कर रहा। मेरा जो टारगेट था 14,500 से लेके 14,650 के बीच का था, बट मैं वहां पर अब अपनी पोजीशन कंटिन्यू नहीं करना चाहता, मैं कम प्रॉफिट्स पे ही निकल गया हूं, ठीक है। सो जो लेवल्स आप लोगों को बताए गए थे वो सारे लेवल्स अचीव हो गए आज भी, एंड जिस तरीके से मैं बता रहा हूं निफ्टी में। बट अब आप लोगों को क्या करना है, यहां पे अब आप लोगों को अपनी पोजीशंस को कम रखना है, प्रॉफिट्स कम रखिए ऑन द परसेंटेज वाइज। अगर 3% का प्रॉफिट मिल रहा है ऑन योर होल्डिंग्स या 5% का मिल रहा है, 6% का मिल रहा है, उसे एग्जिट करना स्टार्ट करिए, उस प्रॉफिट्स को विड्रॉ करना स्टार्ट करिए एंड जो इन्वेस्टमेंट है उससे कुछ अच्छे स्टॉक्स को फिर पिकअप करिए, ठीक है। सो यहां पर अब आप लोगों को थोड़ा सा सेफ साइड काम करना है। डेफिनेटली मैं कह रहा हूं कि 14,700 तक भी जा सकता है, 650 तक भी जा सकता है, बट अब ये ज्यादा से ज्यादा थोड़ा ऊपर बढ़ चुका है मार्केट। यहां पर थोड़ा सा कॉशियस, कॉशियस रहिए। मैं नहीं कह रहा कि मार्केट गिरेगी, I am not saying market गिरेगी, मार्केट साइडवेज जा सकती है। So try to bet on good stocks, okay. अभी कल निफ्टी बैंक निफ्टी में कोई सिनेरियो नहीं है बाय या सेल का। मैं सेल के लिए अगर मुझे मौके मिलते हैं तो डेफिनेटली मैं ढूंढूंगा, बट बाय के लिए कुछ भी नहीं है। गैप अप भी खुलता है तो भी मैं ट्रेड नहीं करूंगा on the buy side, okay. So आज की वीडियो के लिए गाइस इतना ही था। आप लोगों ने मेरी कल की वीडियो को बहुत ज्यादा प्यार दिया। अगर ये वीडियो भी पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, क्रॉस करने में मदद करिए 1 लाख सब्सक्राइबर्स को कि हम लोगों को भी वो जो यूट्यूब की तरफ से मिलता है डेफिनेटली मिले। And thank you guys for your support. मैं एक चेंज और कर रहा हूं, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। ये स्टार्ट होने वाला है, विद इन अ वीक स्टार्ट हो जाएगा ये चेंज भी। अब जो मैं डेली आप लोगों को 5 स्टॉक्स प्रोवाइड करवाता था यूट्यूब पे, अब मैं आप लोगों को सिर्फ 3 स्टॉक्स प्रोवाइड करवाऊंगा। एंड जो बाकी के जो 2 स्टॉक्स है वो मेरे इंस्टाग्राम पे आप लोगों को प्रोवाइड होंगे, ठीक है। बिकॉज मैं थोड़ा सा ना अपना बेस अब इंस्टाग्राम पे भी शिफ्ट कर रहा था, बिकॉज वहां पर भी बहुत ज़्यादा कम्युनिटी है जहां पर मैं उन लोगों को भी चाहूंगा कि उन लोगों की भी नॉलेज इंक्रीज हो। सो डेफिनेटली आप 3 स्टॉक्स तो आपको डेफिनेटली यहाँ पर मिलेंगे, बट आप इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं कि अगर आप 2 स्टॉक्स वो भी चाहते हो।
ठीक है। सो वो with in a week start हो जाएगा। डेफिनेटली वहां पर भी हमारी हेल्प करिएगा, हमारे साथ रहिएगा and definitely we will grow together. Good bye guys.